एक Bitgert की और एक न्यूज है जो शायद बैक टू बैक दो चीजें आपके लिए पॉजिटिव आने वाली हैं, उसका इंपैक्ट आपको शायद नजर आएगा कहीं ना कहीं बहुत पॉजिटिव सा, उसका फायदा जरूर उठाइएगा, चूकिएगा नहीं। अगर चूके तो नुकसान आपका ही है। तो पहले मैं आपको Bitgert का ही डिटेल में समझा देता हूं क्या है। देखिए Bitgert में इन्होंने अभी एक, जब मैं वीडियो बना रहा हूं उससे 10 मिनट पहले ही इन्होंने एक ट्वीट डाला है और तारीख दिया 31/3/2023। अब ये 31/3/2023 का मतलब है कि मुझे लगता है कि जो इनकी टीयर 1 एक्सचेंज लिस्टिंग की जो बात है शायद यही 31 तारीख को ये करने वाले हैं। देखिए और तो कुछ है, ऐसा कुछ पॉजिटिव और कहीं से कुछ है नहीं, इनके पास यही एक न्यूज चल रही है जो इनको इस मंथ में ही करनी है। तो इस मंथ में करनी है तो इसका मतलब यह है कि इन्होंने शायद वो तारीख 31 फिक्स कर दी है जिस दिन टीयर 1 एक्सचेंज की लिस्टिंग होनी है। और दूसरा इसमें जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि एक तारीख को ही इनकी थर्ड मैनुअल बर्निंग होनी है, यानी बैक टू बैक इनकी दो पॉजिटिव न्यूज हैं, एक आपकी टीयर 1 एक्सचेंज लिस्टिंग और एक तारीख को आपको जो होनी है 1 अप्रैल को, वो होनी है आपकी मैनुअल बर्निंग। तो Bitgert में ये अपडेट आने वाले हैं बहुत ही जल्दी, बाकायदा तारीखें फिक्स हैं। और यहां पर अगर ये दोनों सक्सेसफुल रहते हैं तो देखिए आपको प्राइस में उससे पहले ही एक अच्छा खासा आपको अप ट्रेंड नजर आ सकता है। उस अप ट्रेंड का फायदा उठाइएगा क्योंकि एक तारीख के बाद प्राइस डाउनफॉल में शुरू हो जाएगा। हो सकता है कि आपको 31 तारीख से ही डाउनफॉल शुरू हो जाए क्योंकि पहले से ही न्यूज का इंपैक्ट आना शुरू हो जाता है और उसका कहीं ना कहीं प्रॉफिट भी लोग बुक करना शुरू कर देते हैं। तो ये जरूरी नहीं कि एक तारीख के बाद ही इंपैक्ट आएगा, हो सकता है कि 31 तारीख से ही आपका डाउनफॉल स्टार्ट हो जाए, तो उसका फायदा आप जरूर उठाएं, मैं तो यही कहूंगा और मैं भी इस चीज को जरूर अप्लाई अपने ऊपर भी करूंगा, लेकिन अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या करना चाहते हैं। मेरा काम है आपको एक सही चीज बता देना, बाकी आप देख लीजिए आपको क्या ठीक लगता है। अब Coinbase और Justin sun, ये दो चीजें कल हुई और वो हुई यही कि भाई SEC अमेरिका है आजकल पीछे पड़ा हुआ है सबके, पहले बाइनेंस के पीछे पड़ा रहा, फिर BUSD और उसके बाद फिर अब ये Coinbase और Justin sun. अब इनको सिक्योरिटी का सारा फंडा इनको समझ में आ रहा है धीरे धीरे कि आखिर ये जो Justin sun है इनके ऊपर तो दो दो चार्ज एक तरह से लग रहा है। एक है मैनिपुलेशन का कि आप जो है कोई भी न्यू लिस्टिंग हो रही है या आप जो प्राइस को ऊपर नीचे कर रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा मैनिपुलेशन कर रहे हैं, यानी एक तरह से कहते हैं वॉश ट्रेडिंग। अब वॉश ट्रेडिंग का मतलब यह है कि जो एक्चुअल में आपको प्राइस दिखता है, जो आपको आ, क्या कहेंगे उसको, उसका मार्केट कैप दिखता है, वो होता नहीं है। ये कुछ लोग मिलकर उस प्राइस को up and down up and down करते रहते हैं। तो आपको कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि यार ट्रेडिंग तो हो रही है, मार्केट में पैसा आ रहा है निकल रहा है, मार्केट पैसा आ रहा है निकल रहा है, लेकिन वो गिनती के कुछ ही चंद लोग होते हैं जो ये काम करते हैं जिससे कि वो वॉल्यूम वहां शो होता है। और हम लोग क्या देखते हैं कि भाई वॉल्यूम है, वॉल्यूम है मतलब मार्केट में पॉजिटिविटी है, यानी उस टोकन में पॉजिटिविटी है, यानी कि ज्यादा लोग इसमें ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन वो करने वाले बहुत कम लोग होते हैं जो इनके खुद के ही लोग होते हैं।
तो इसके ऊपर इनको जो है ज़्यादा चार्ज किया जा रहा है कि भाई आप ये मैनिपुलेशन कर रहे हैं। दूसरा, जो आप बीटीटी बीटीटी या Tron जो आप सेल कर रहे हैं वो सिक्योरिटी के अंदर आता है। आप ऐसे कैसे कर सकते हैं, आप अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटी से आप कैसे सेल परचेज कर सकते हैं। यानी कि कुल मिला घुमा फिरा के वहीं रेगुलेशंस पर आ गए कि आपके पास कोई रेगुलेशंस है नहीं, कहीं कोई रजिस्टर्ड कुछ है नहीं, और आप इन चीज़ों को सेल परचेज कर रहे हैं। बस यही काम होना था और ये काम हुआ और इनका प्राइस डाउन आठ से दस परसेंट नीचे आ गया। अब कमेंट HT, Tron और BTTC, सर इनका क्या होगा? अगर मैं एक, एक लाइन में बात कहूं, कुछ नहीं होगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये इनका काम है, वो कर रहे हैं। बाकी अगर ये सिक्योरिटी वाला जो फंडा है, मैंने आपको एक बार पहले भी वीडियो में बोला था, अगर ये सख्ती से लागू हो गया तो cryptocurrency में हजार दो हजार ही टोकन बचेंगे, सारे बाईस हजार cryptocurrency खत्म हो जाएंगी, ये भी कंफर्म है। लेकिन ऐसा कुछ मुझे नहीं लगता कि होने वाला है। जैसे ही रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाएंगे उसके अंडर सब अपने आप को मेंटेन करेंगे ही करेंगे, और जो कर लेगा वो बच जाएगा, जो नहीं कर पाएगा वो फिर हमेशा के लिए इस मार्केट से बाहर हो जाएगा। तो यहां पर अब वेट केवल उसी चीज का है कि किसी तरीके से रूल एंड रेगुलेशंस आ जाएं तो ये मामला सारा जो रोज रोज की खिचड़ी पकी हुई है ना, ये खत्म हो जाए। अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस जल्दी नहीं आए तो ये खिचड़ी हमेशा चलती रहेगी। आप ये कहो खिचड़ी यहीं खत्म हो जाएगी, नहीं, ये सिक्योरिटी वाली आफत हमेशा चलती रहेगी और जिसके ऊपर भी अमेरिका फिर वो एक नोटिस थमाएगी उसी का प्राइस डाउन होगा। अब यह सवाल पैदा होता है, अगर मान लीजिए जल्दी रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं आए तो क्या बुलरन आ पाएगा? ऐसे रोज ही तो कोई ना कोई समस्या खड़ी रहेगी। तो बुलरन में जो हमें वो कहते हैं एक स्पाइक जो चाहिए वो इस टेंशन में तो नहीं आने का। जो टेंशन चल रही है, जो SEC रोज एक आफत खड़ी कर देता है, रोज इनका INTREST RATE का FOMC का साला पंगा रहता है, ये चीजें अगर चलती रहेंगी रेगुलर तो आप बुलरन में भी उतना स्पाइक जो हमें चाहिए वो देखने को नहीं मिलेगा, तो बेहतर है। और फिर भाई कल पावेल साहब ने इस चीज को कह दिया कि भाई हमें दो परसेंट तक लेके आना है अपनी इन्फ्लेशन को, जब तक वो नहीं आएगी तब तक हम रेट कट तो नहीं करेंगे। तो रेट कट करेंगे मतलब या तो INTREST RATE को जीरो करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। रेट कट आपका रेट इंक्रीज भी हो सकता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट इंक्रीज होगा तो क्या होगा, नेगेटिव इंपैक्ट आएगा मार्केट पर। उधर स्टॉक मार्केट गिरेगा तो आपका देखिए crypto currency currency मार्केट तो ऑलरेडी गिरेगा ही गिरेगा, कहीं ना कहीं इंटरलिंक तो है। तो ये क्या है कि ये सिक्योरिटी का, FOMC मीटिंग का, इनका फंडा जब तक खत्म नहीं होगा मार्केट में बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी आपको नजर नहीं आएगी। पॉजिटिव हैं लेकिन ये होने नहीं दे रहे। डोमिनेंस बीटीसी का अभी भी आपका ये देखिए forty six point two percent है। मार्केट बेशक आपका बीटीसी अभी जो सत्ताईस हजार सात सौ डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन डोमिनेंस में उतनी ज्यादा गिरावट नहीं है।
तो अभी भी कहीं ना कहीं हम बुलिश हैं, बुलिश तो हैं, लेकिन ये SEC कुछ करने दे तब तो ये कुछ ना कुछ रोज एक नई आफत खड़ी कर देता है। अब यही चीज इन्होंने Coinbase के साथ की है। Coinbase का इन्होंने जो है अब एक तरह से इनको भी नोटिस थमाया, वो काय के लिए, इनके वॉलेट के लिए, स्टेकिंग के लिए और लिस्टिंग के लिए, कि भाई आप भी यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहे हो, अनरजिस्टर्ड चीजें हैं उनको आप कर रहे हो, तो भाई आप रजिस्टर्ड करो ना, आप रूल्स एंड रेगुलेशंस लाओ ना। आप लाना भी नहीं चाहते और जो चीज हो रही है उसको करने भी नहीं देना चाहते। तो अब प्रॉब्लम सारी रूल्स एंड रेगुलेशंस पे आगे अटक जाती है। लेकिन कहीं ना कहीं Coinbase और Justin sun का ये मामला आया निकल के, इसी की वजह से मार्केट में ये आपको पैनिक देखने को मिला और ये मार्केट आपका हल्का सा नीचे आया, यानी दो हज़ार डॉलर के आसपास नीचे आया। अब यहां आपको टेंशन वाली बात नहीं है ऐसी कुछ कि आपको टेंशन लेनी है, क्योंकि आपने ये केस SEC का BUSD के साथ देख ही लिया। इन्होंने BUSD के साथ पंगा खड़ा किया, उधर बाइनेंस ने अपना BUSD को धीरे धीरे साइड ही करना शुरू कर दिया। उन्होंने USDT में कन्वर्ट कर दिया या TUSD में कन्वर्ट कर दिया, या जो उनके पास फंड था उसको उन्होंने BTC, इथेरियम और BNB में परचेज करके खत्म कर लिया, रास्ता निकल आया। तो वह है कि आप जितनी जल्दी हो जाए रूल्स एंड रेगुलेशंस ले आओ, तो ये एक मार्केट में शांति आ जाएगी और एक अच्छा खासा वो कहते हैं मूवमेंट आपको बनता हुआ नजर आएगा। तो जो लोग पूछ रहे थे HT टोकन या Tron या BTTC में हमें क्या करना चाहिए, कुछ नहीं करना चाहिए, जैसा है वैसा छोड़ दीजिए, ज्यादा आफत वाली ऐसी बात नहीं है, क्योंकि सबके प्राइस में मैं वही देख रहा हूं, BTT में कोई कोई खास ज्यादा फर्क आया नहीं, वो लगभग दो परसेंट के आसपास गिरा है, और Tron का भी आठ से नौ परसेंट गिरा है, और आपका HT टोकन जो huobi global का है अपना टोकन, वो जरूर आपका दस से ग्यारह परसेंट गिरा। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई ऐसा नहीं हुआ है कि आप ये अस्सी परसेंट या नब्बे परसेंट गिर गया है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत है। तो बेहतर है कि आप इनमें से जो है, देखिए मेरी BTTC में होल्डिंग है, लेकिन हाँ Tron और HT मेरे पास नहीं है, मेरे पास BTTC है और मैं कुछ नहीं करने वाला हूं, मेरा जैसा है वैसा छोड़ कर रखा है, मैं इसमें कुछ नहीं करूंगा। आप अगर झटका नहीं झेल सकते तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन मैं तो यही कहूंगा कि बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, आप SEC के ये काम चलते रहेंगे। हमारी जो मेन टेंशन है वो ये है कि SEC अपने ये काम जल्द से जल्द बंद कर दे, जिससे कि जो आने वाला टाइम है हमारा, या जो हमारा अप ट्रेंड जो यहाँ से शुरू होगा, उसमें ये रोज रोज की पिनबाजी है ना, ये कहीं ना कहीं इंपैक्ट डालेगी हमारे बुल रन पर, वो नहीं पड़ना चाहिए। और उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन जितना जल्दी आ जाए उतना हमें इससे जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं तो यही कहूंगा, क्योंकि मैं तो आज भी बुलिश हूं, क्योंकि मैं BTC का जो है ये डोमिनेंस देख रहा हूं, तो उस डोमिनेंस के हिसाब से मैं देख रहा हूं, मैं आज भी बुलिश हूं, कोई बहुत पैनिक की बात नहीं है। लेकिन ये शॉर्ट टर्म इस तरीके के पैनिक आपको समय समय पर देखने को मिलते रहेंगे जब तक रेगुलेशंस नहीं आएंगे। तो वेट एंड वॉच, बाकी टेंशन फ्री रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। बाकी फिर मिलते हैं, नमस्कार।